Hello guys, this is Kunal sir. आज हम बात करने वाले हैं यहाँ पे ROTATIONAL DYNAMICS के लेक्चर नंबर 1 के बारे में। लेक्चर नंबर 1 में हम बात करेंगे गाइस कुछ बेसिक टर्म के बारे में। ये ROTATIONAL DYNAMICS का लेक्चर नंबर 1 कहलाएगा, ROTATIONAL DYNAMICS का लेक्चर नंबर 1। सबसे पहले ROTATIONAL DYNAMICS की स्टडी करने से पहले ये चीज दिमाग में रखना, दो टाइप के मोशन होते हैं। एक यहां पे रहता है बेटा CIRCULAR MOTION और एक रहता है ROTATIONAL MOTION। अब इनमें डिफरेंस क्या है यहाँ पे? तो जब मैं बात करता हूं CIRCULAR MOTION में, तो CIRCULAR MOTION में क्या होता है, एक दूसरी बॉडी किसी दूसरे बॉडी के अराउंड में गोल घूमती रहती है, इसको कहते हैं CIRCULAR MOTION। और जहां ROTATIONAL MOTION में बॉडी खुद के अराउंड में ही गोल घूमती रहती है। जैसे अगर मैं बात किया सन की और अर्थ की, बेटा अर्थ सन के अराउंड में क्या करते रहता है, गोल घूमते रहता है। तो इस मोशन को कहेंगे हम CIRCULAR MOTION। कौन सा मोशन? CIRCULAR MOTION। वही अर्थ खुद के अराउंड में भी रोटेट कर रही है, खुद के अराउंड में भी गोल घूम रही है, तो इसकी स्टडी को कहते हैं ROTATIONAL MOTION। तो दो टाइप के मोशन क्लियर होंगे, CIRCULAR MOTION किसी और के अराउंड में गोल घूमना, ROTATIONAL MOTION खुद के अराउंड में गोल घूमना। अब हम आते हैं यहाँ पे, इसमें कुछ बेसिक टर्म्स है जिनको डील आउट करना पड़ेगा। जैसे अगर मैं पहले बेसिक टर्म के बारे में बात करूंगा, ठीक है, और ये बेसिक टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि इसी का इस्तेमाल करके आप न्यूमेरिकल सॉल्व करोगे। हमने जो क्वांटिटीज है यहाँ पे उसको दो हिस्सों में डिवाइड किए, ठीक है। यहाँ पे एक रहेंगी लीनियर और एक रहेंगी एंगुलर, गॉट इट? एक रहेंगी लीनियर और एक रहेंगी एंगुलर। इसके ऊपर क्वेश्चन भी है आपके बुक में, ठीक है। आपको जो गाइस यहाँ पे क्वांटिटीज दी रहेंगे यहाँ पे, वो दो टर्म में डिवाइड करेंगे, एक रहेगा लीनियर और एक रहेगा एंगुलर। लीनियर की बात करूंगा तो लीनियर में सबसे पहले आता है एस। बेटा एस क्या होता है? Linear displacement. बहुत सारे बच्चे ट्वेल्थ की स्टडी करते रहते हैं, यहाँ पे किस तरीके से स्टडी करते हैं पता नहीं, पर गाइस यहाँ पे उनको ये भी नहीं पता रहता कि एस सिंबल किसका है, यहाँ पे थीटा सिंबल किसका है। अगर इस तरीके की स्टडी होंगी यहाँ पे तो आपका ट्वेल्थ बोर्ड निकलने से रहा। ट्वेल्थ बोर्ड में आपको ये क्वांटिटीज पता होनी चाहिए। तो एस गाइस यहाँ पे क्या होता है? Linear displacement. थीटा क्या होता है? Angular displacement. बेटा वी क्या होता है? Linear velocity. We क्या होता है? Linear velocity. अगर कोई चीज सीधी जा रही है यहाँ पे तो उसके पास जो वेलोसिटी रहेंगी वो लीनियर, लीनियर मतलब सीधी सीधी, तो ये होता है वी होता है लीनियर वेलोसिटी। बेटा लीनियर वेलोसिटी किसका चेंज? ये होता है डिस्प्लेसमेंट का चेंज। किसका चेंज? डिस्प्लेसमेंट का चेंज। वही, वही एंगुलर में आती है angular velocity. कौन सी वेलोसिटी? Angular velocity. और angular velocity क्या होती है? ओमेगा। कौन सी मेगा? ओमेगा। बेटा ओमेगा क्या होता है? D theta by D T. बेटा angular displacement का चेंज होना, जैसे मैं किसी को ऐसे देखा, ठीक है, तो एंगल बना। आप गाइस बॉलिंग करते हो, एंगल बनता है। कौन सी वेलोसिटी बनी? Angular velocity. दरवाजा खोलते हो, एंगल बनता है यहाँ पे, तो कौन सी वेलोसिटी? Angular velocity. जहां जहां एंगल बनाते हो आप लोग वहां पे angular velocity करते हो, तो angular velocity आएंगी d theta by D T. उसके बाद में मैं आया गाइस यहाँ पे एक्सेलरेशन के ऊपर। ये होता है लीनियर एक्सेलरेशन। स्पीड बढ़ रही है, कम हो रही है, स्पीड बढ़ रही है, कम हो रही है, तो वो आता है यहाँ पे लीनियर एक्सेलरेशन, ठीक है। यहाँ पे लीनियर एक्सेलरेशन किसका चेंज होता है? वेलोसिटी का चेंज होना, डीवी बाय dt। वही मैं बात किया यहाँ पे अल्फा के बारे में। किसके बारे में? अल्फा के बारे में। अल्फा क्या होता है गाइस यहाँ पे? तो अल्फा होता है गाइस यहाँ पे एंगुलर एक्सेलरेशन। अल्फा क्या होता है? Angular acceleration. और ये किसका चेंज? ये होता है ओमेगा का चेंज होना।
ओमेगा का चेंज होना, ये क्वांटिटी आपको पता होनी चाहिए। इस चैप्टर की शुरुआत ही ऐसी होती, ये क्वांटिटीज नहीं पता है तो इस चैप्टर में आप कुछ भी उखाड़ नहीं सकते। अब इनमें गाइस यहाँ पे इन तीनों, ये जो तीनों क्वांटिटी, ये तीनों क्वांटिटी है, तो इन दोनों क्वांटिटी में लीनियर और एंगुलर में रिश्ता बनाने के लिए एक दलाल आता है। इस दलाल का नाम है आर। दलाल का नाम क्या है? आर। तो ये दलाल है, उस दलाल ने तीन रिश्ते बनाए। बोलो ये रिश्ता क्या कहलाता है? पहला रिश्ता कहलाता है S is equal to R theta, S is equal to R theta. दूसरा रिश्ता V is equal to R omega, V is equal to R omega. और तीसरा रिश्ता A is equal to R alpha. तीनों का इस फॉर्मूले उंगलियों पे याद हो जाना चाहिए। S is equal to R theta, V is equal to R omega, A is equal to R alpha. ये तीनों क्वांटिटी याद होनी चाहिए। इनमें दलाल आया, दलाल का नाम है आर, तीन रिश्ते बनाया। कितने रिश्ते बनाया? तीन रिश्ते बनाया। इसके सरनेम पता होनी चाहिए, क्योंकि न्यूमेरिकल में करोगे, न्यूमेरिकल को आधा अधूरा नहीं छोड़ोगे, न्यूमेरिकल करोगे उसका आंसर आएगा, आंसर में सरनेम लिखोगे। क्या लिखोगे? सरनेम। सरनेम नहीं लिखोगे, एग्जामिनर आपका आधा मार्क गटकने को तैयार रहता है, आधा मार्क खा लेगा वो, आधा मार्क खा लेगा। बोलो डिस्प्लेसमेंट का यूनिट क्या है? मीटर। वेलोसिटी का मीटर पर सेकेंड, एक्सेलरेशन का मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। भाई थीटा किसमें गिनते? रेडियन में। Omega radian per second, alpha radian per second square. अगर ये रट्टा नहीं है तो रट्टा कर ले भाई, दो बार, तीन बार, चार बार, दस बार, जितनी बार लिखेगा उतनी बार गाइस तेरे को ये चीजें क्लियर होंगी। तो लिख, अगर याद नहीं हो रहा तो लिख लिख के याद कर, पर कर, ठीक है। ये क्वांटिटी पता होनी चाहिए। देन आफ्टर इसके बाद में हम आते हैं यहाँ पे जो काइनेमेटिक्स के इक्वेशन होंगे उनके ऊपर आते हैं। काइनेमेटिक्स के इक्वेशन सही ढंग से हमें अप्लाई करना पड़ेगा। तो अभी बात करेंगे हम काइनेमेटिक्स के इक्वेशन के बारे में। यहाँ पे देखिए काइनेमेटिक्स इक्वेशन क्या है बेटा? काइनेमेटिक्स के इक्वेशन सर क्लास 11th में काइनेमेटिक्स के तीन इक्वेशन थे। बिल्कुल जैसे क्लास 11th में काइनेमेटिक्स के तीन इक्वेशन थे, वैसे ही ROTATIONAL DYNAMICS में भी तीन इक्वेशन आएंगे। पहला, पहला इक्वेशन क्लास 10th में आपने पढ़े थे लीनियर के लिए। लीनियर के लिए क्या पढ़े थे यहाँ पे? पहला पढ़े थे बेटा v is equal to u plus at, v is equal to u plus at. दूसरा क्या पढ़े थे? दूसरा पढ़े थे s is equal to u t plus half a t square. और तीसरा क्या पढ़े थे? तीसरा पढ़े थे यहाँ पे v square equal to u square plus two a s. Same equation आएंगे एंगुलर में, न्यूमेरिकल में बहुत इसका इस्तेमाल करेंगे हम, इसलिए ये आएंगे एंगुलर में। सर एंगुलर में कैसे करेंगे? कुछ नहीं करना है यहाँ पे। u क्या होता है बेटा? इनिशियल वेलोसिटी, स्टार्टिंग की वेलोसिटी। वही तो यहां पे जब एंगुलर में लिखते तो u को लिखते ओमेगा से। किससे लिखते? ओमेगा से। अब ये इनिशियल है तो उसको मैं नाम देता हूं ओमेगा वन। क्या नाम देता हूं? ओमेगा वन। ओमेगा वन हुई initial angular velocity. What is omega one? Initial angular velocity बेटा, इनिशियल angular velocity. उसके बाद में v आया, क्या है बेटा? v। v क्या होता है बेटा यहाँ पे? V होती है लीनियर वेलोसिटी, ये फाइनल। तो एंगुलर में उसको किससे लिखते हैं? ओमेगा टू से। किससे लिखते हैं? ओमेगा टू से। तो ओमेगा टू हुई फाइनल angular velocity, final angular velocity, got it. उसके बाद में ओमेगा वन हुआ, ओमेगा टू हुआ, ओमेगा वन ओमेगा टू के बाद में हम आते हैं यहाँ पे किसके ऊपर, एक्सेलरेशन। भाई एक्सेलरेशन का रोल कौन निभाता, एक्सेलरेशन का रोल निभाता अल्फा। ये लीनियर एक्सेलरेशन, ये आता है angular acceleration alpha, this is the angular acceleration. इसके बाद में आते हैं यहाँ पे यू हुआ, वी हुआ, ए हुआ, उसके बाद में आते हैं यहाँ पे क्या आते हैं यहाँ पे एस। एस यानी होता है बेटा यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट, लीनियर डिस्प्लेसमेंट। बट चीजें एंगल बना रही है यहाँ पे तो क्या आएगा, थीटा आएगा। थीटा क्या होता है बेटा, angular displacement. थीटा क्या होता है, angular displacement. थीटा क्या होता है, angular displacement. ठीक है, ये क्या है, थीटा angular displacement. अब आप मुझे बताइए यहाँ पे बेटा v के जगह पे क्या लिखेगा मैं, v के जगह पे लिखेगा ओमेगा टू, u के जगह पे कौन किसको लिखेगा, ओमेगा वन, एक प्लस a के जगह पे क्या लिखेगा मैं, अल्फा, और t के जगह पे t। पहला इक्वेशन बना एंगुलर में, omega two equal to omega one plus alpha t. इधर आओ बेटा, s का रोल कौन निभाता, थीटा, u का रोल कौन निभाता, ओमेगा वन, t जस स तस वन बाय टू, ए के जगह पे क्या आएगा बेटा, अल्फा, और ये टी का स्क्वायर। बन गया दूसरा इक्वेशन, काइनेमेटिक्स का दूसरा इक्वेशन फॉर एंगुलर। तीसरा, इसके जगह पे, इसके जगह पे आएगा गाइस यहाँ पे ओमेगा टू का स्क्वायर, you के जगह पे ओमेगा वन का स्क्वायर, दो जैसे का वैसा, ए के जगह पे आएगा अल्फा और ये थीटा। ये बने हमारे तीन इक्वेशन, काइनेमेटिक्स की तीन इक्वेशन। इन काइनेमेटिक्स की तीन इक्वेशन का इस्तेमाल हमें न्यूमेरिकल सॉल्व करने के लिए करना है। गॉट इट? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे छोटे छोटे वन मार्क वाले जो क्वेश्चन बन सकते हैं इस चैप्टर से, उसको डील आउट करेंगे। <clears throat> ओके गाइस, अ, अभी हम जो डील आउट करेंगे यहाँ पे ये वन मार्क वाले क्वेश्चन बन सकते हैं, वन मार्क्स के क्वेश्चन बन सकते हैं यहाँ पे पेपर में ये सभी। पहला क्वेश्चन क्या बन सकता है बेटा यहाँ पे, पहला क्वेश्चन बन सकता है यहाँ पे एक्सप्रेशन फॉर टेंजेंशियल वेलोसिटी। अब टेंजेंशियल वेलोसिटी क्या होती है, मैं अगर किसी चीज को गोल गोल रानी मीठा मीठा पानी ऐसे घुमा रहा हूं, मैं इसको घुमा रहा हूं, तो ये जो वेलोसिटी कहलाती है ये वेलोसिटी होती है टेंजेंशियल। कौन सी वेलोसिटी होता है, टेंजेंशियल वेलोसिटी। इस टेंजेंशियल वेलोसिटी का रिलेशन क्या होता है, तो वेक्टर फॉर्म में, वेक्टर फॉर्म, तो वेक्टर फॉर्म में गाइस यहाँ पे वेक्टर फॉर्म में, वेक्टर फॉर्म में इसका एक्सप्रेशन होगा v is equal to omega cross r, omega cross r। बेटा v is equal to omega cross r, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब आपको समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। V is equal to omega cross r, या फिर मैंने कुछ भी लिखा c is equal to a cross b क्यों ना लिखा, इसका मतलब ये होता है जब भी क्रॉस प्रोडक्ट आता है उसका मतलब क्या होता है कि ये जो a है ना ये c के ऊपर कैसा है, परपेंडिकुलर है, ये b है ना ये c के ऊपर कैसा है, परपेंडिकुलर है।
ये जो होता है ना यहाँ पे ये सी, ये दोनों के ऊपर कैसा होता है, परपेंडिकुलर। मतलब ये जो वी है ये ओमेगा, ओमेगा और आर इन दोनों पर कैसा है, परपेंडिकुलर है। तो ये जो v रहेगा ये r के ऊपर भी परपेंडिकुलर रहेगा, और ये जो v रहेगा जो ओमेगा की डायरेक्शन रहेंगी अंदर होती है या बाहर होती है उसके ऊपर भी क्या रहेगा, परपेंडिकुलर रहेगा। ओमेगा की डायरेक्शन याद रखना अच्छे तरीके से, बहुत इंपॉर्टेंट टर्म बता रहा हूं। ओमेगा, थीटा, अल्फा, टाउ, ये सब के सब क्या है बेटा, एक्सियल वेक्टर है। एक्सियल वेक्टर, एक्सियल वेक्टर किसको कहते हैं, जिनकी डायरेक्शन अलोंग द एक्सिस होती है, अलोंग द एक्सिस, एक्सिस के अलोंग में। अगर मैं इसको ऐसे घुमा रहा हूं, मेरे हाथ में स्क्रू ड्राइवर है, मैं इसको ऐसे घुमा रहा हूं, तो बताओ यहाँ पे ओमेगा की डायरेक्शन किधर रहेंगी, इस एक्सिस के अलोंग में, अलोंग द एक्सिस। मैं इसको ऐसे कर रहा हूं तो ओमेगा की डायरेक्शन किधर रहेंगी, अलोंग द एक्सिस। ठीक है, तो याद रखना थीटा, अल्फा, ओमेगा, टाउ ये सब के सब एक्सियल वेक्टर है यहाँ पे, इनकी डायरेक्शन अलोंग द एक्सिस होती है। एक मार्क के लिए क्वेश्चन आ सकता है यहाँ पे, टेंजेंशियल वेलोसिटी का रिश्ता बताओ वेक्टर फॉर्म में, भाई v is equal to होता है ओमेगा क्रॉस आर। अगर मैं मैग्नीट्यूड की बात करूंगा, मैग्नीट्यूड, तो मैग्नीट्यूड में क्या इस पे क्या होगा, v is equal to R omega, v is equal to R omega, ये तो पता ही है आपको, अब भी रिश्ता निकाले थे। देन उसके बाद में, देन उसके बाद में हमें बोला है पे डायरेक्शन ऑफ angular velocity, भाई कौन सा, right hand thumb rule, right hand thumb rule. अगर मुझे डायरेक्शन बतानी है बेटा, अगर मुझे डायरेक्शन बतानी है तो मैं कौन से रूल का इस्तेमाल करूंगा, मुझे angular velocity, मुझे थीटा, मुझे अल्फा, मुझे टाउ, इन सबकी डायरेक्शन बतानी है ना, तो मैं किसका इस्तेमाल करूंगा, right hand thumb rule, right hand thumb rule. जैसे अगर सपोज कोई बॉडी गोल घूम रही है इस डायरेक्शन में, भाई ये डायरेक्शन कैसे है यहाँ पे, ये है क्लॉकवाइज, तो भाई अगर क्लॉकवाइज घूम रहा है, क्लॉकवाइज घूम रहा है, ठीक है यहाँ पे, तो क्लॉकवाइज के डायरेक्शन निकालना होगा, तो मैं क्या करूंगा, राइट हैंड थंब रूल का इस्तेमाल करूंगा। मैं ऐसा किया तो ओमेगा के डायरेक्शन किधर आएंगी, नीचे। देखिए यहाँ पे ऐसा करो, ऐसे अपने फिंगर्स को, अपने फिंगर्स को curl the fingers along the direction, ऐसा फिंगर करो, ये है, ये एक्सिस है, इस एक्सिस के अराउंड में इसको कर्ल करो, ऐसे कर्ल करूंगे तो किस किधर आ रही है, थंब किधर आ रहा, थंब आ रहा नीचे, मतलब ओमेगा के डायरेक्शन है नीचे। अगर मैं गाइस यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे किस चीज को एंटी क्लॉकवाइज घुमा रहा हूं, एंटी क्लॉकवाइज, ये ऐसा ऐसा घुमा रहा हूं, ऐसा घुमाऊंगा, ऐसा घुमाऊंगा, ऐसा, तो डायरेक्शन किधर रहेंगी, ऊपर, ऐसा घुमाऊंगा तो डायरेक्शन किधर रहेंगी, ऊपर, ये रहेंगी ऊपर, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन, ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन, ये anti clockwise direction, got it. ठीक है, तो राइट हैंड थंब रूल का दिमाग में रखना अच्छे तरीके से, क्लॉकवाइज डायरेक्शन और एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन रहेगा यहाँ पे, ये दिमाग में रखना। पेपर में आता है पे कौन सा रूल इस्तेमाल करते हैं, right hand thumb rule. Then आते हैं बेटा यहाँ पे पीरियोडिक टाइम एंड फ्रीक्वेंसी, बहुत इंपॉर्टेंट है, न्यूमेरिकल में आप बार बार आग, देखोगे आगे न्यूमेरिकल में इसका बार बार मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ यहाँ पे। भाई बताइए यहाँ पे ओमेगा का फॉर्मूला क्या होता है, भाई ओमेगा होता है यहाँ पे, सुनो आपने इसके पहले क्या पढ़े थे सर, ओमेगा तो थीटा का चेंज होना होता है ना, हाँ तो एक चक्कर में, एक चक्कर में, एक चक्कर में थीटा कितना होता है बेटा? जब एक चक्कर काटते हैं ऐसे 360 डिग्री, 360 डिग्री को क्या लिखते हो आप? 2 पाई। तो लिखा 2 पाई। और जब एक चक्कर कंप्लीट हो जाता है तो टाइम पीरियड कितना आता है? टी, उसको टाइम पीरियड कहते हैं। तो 2 पाई बाय टी। तो बेटा ये फॉर्मूला आया ओमेगा का, ओमेगा का फॉर्मूला आया 2 पाई बाय टी। अगर मुझे टाइम पीरियड चाहिए तो टाइम पीरियड गया इधर, तो ये हुआ 2 pi by omega. Got it? T equal to 2 pi by omega. Frequency निकालनी है भाई, फ्रीक्वेंसी का सिंबल क्या होगा यहाँ पे बताओ? फ्रीक्वेंसी हम जानते हैं यहाँ पे बेटा, फ्रीक्वेंसी क्या होता है? टाइम पीरियड का उल्टा। फ्रीक्वेंसी क्या होती है? फ्रीक्वेंसी का सिंबल है एन। सबके सिंबल याद होने चाहिए भाई, अगर आपको न्यूमेरिकल में अच्छा बनना है ना तो सिंपल सा न्यू सिंबल्स और फॉर्मूले याद करो अच्छे तरीके से। आपको सामने कैसे पे बहुत अच्छी यहाँ पे न्यूमेरिकल की कैसे पे सीरीज मिलेंगी, जिसमें मैंने क्या कैसे पे वन शॉट में, मैं कैसे पे कंप्लीट वीडियो नहीं बनाऊंगा, मैं रोज यूट्यूब शॉर्ट्स बनाऊंगा जिसमें आपको पूरे न्यूमेरिकल्स मिल जाएंगे, जितने भी अब तक आए हैं, जितने भी न्यूमेरिकल्स अब तक आए हैं उन सभी न्यूमेरिकल्स मिल जाएंगे यहाँ पे। इन 32 सालों में जो भी न्यूमेरिकल्स इस चैप्टर में से बना है यहाँ पे सबका कैसे पे यूट्यूब शॉर्ट मिल जाएगा। बड़ा अगर भी, पहली बात तो बड़े न्यूमेरिकल्स पूछते ही नहीं है, नो के बराबर पूछते हैं। तो न्यूमेरिकल में मार्क्स कमाना बहुत ईजी है, बहुत ईजी है, ठीक है। यहाँ पे बस स्ट्रैटेजी ये है यहाँ पे कि वो न्यूमेरिकल्स, वैसे न्यूमेरिकल्स और वैसे फॉर्मूले हम याद करके जाएं। तो फ्रीक्वेंसी टाइम पीरियड का उल्टा होती है भाई। ये टी, ये, ये देखिए ओमेगा जैसे का वैसा भाई, ये 2 पाई जैसे का वैसा भाई, 1 बाई टी क्या होता है? एन, बन गया ओमेगा का फॉर्मूला। तो ये फॉर्मूले आपको पता होने चाहिए। ओमेगा थीटा बाय टी होता है, omega 2 pi by T होता है, T, T equal to 2 pi by omega होता है। ओमेगा का और एक फॉर्मूला 2 पाई एन। मैं बोलता हूं यहाँ पे ओमेगा के अंदर क्या होती है? फ्रीक्वेंसी छुपी होती है। ओमेगा के अंदर क्या छुपा होता है? टाइम पीरियड छुपा होता है। जब भी टाइम पीरियड की बात करेंगे तो ओमेगा का फॉर्मूला इस्तेमाल करेंगे 2 पाई बाय टी। जब भी फ्रीक्वेंसी की बात करेंगे ओमेगा का ये वाला फॉर्मूला इस्तेमाल करेंगे 2 पाई एन। Got it? आगे बढ़ते हैं। ओके गाइस, हम बात करने वाले हैं यहाँ पे uniform circular motion के बारे में। भाई फेब 20 2020 में, ठीक है, यहाँ पे इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा गया था। यहाँ पे ये आया था 2 से 3 मार्क के लिए क्वेश्चन आता है, यहाँ पे अपन पकड़ लेते हैं 2 मार्क के लिए क्वेश्चन आ सकता है करके। तो भाई uniform circular motion में सबसे पहले आएंगे उसकी डेफिनेशन। डेफिनेशन पेपर में पूछी जाती है, क्या होता है uniform circular motion? During circular motion speed of particle remain constant. इस पूरी जर्नी में, इस पूरी गोल गोल रानी मीठा मीठा पानी करने में अगर स्पीड कांस्टेंट रहती है, अगर मैं 20 की स्पीड से जर्नी कर रहा हूं और हर जगह पे स्पीड सेम है, पर वेलोसिटी बार बार क्या हो रही है? चेंज हो रही है। वेलोसिटी बार बार क्या हो रही है? चेंज हो रही है। वैल्यू सेम है, पता है ना, स्पीड, स्पीड और वेलोसिटी। स्पीड एक स्केलर क्वांटिटी है और वेलोसिटी एक वेक्टर क्वांटिटी है। तो स्पीड यहां पे हर जगह पे स्पीड क्या है? सेम है। 20 की स्पीड, 20 की स्पीड, 20 की स्पीड, 20 की स्पीड, बट वेलोसिटी बार बार क्या हो रही है? चेंज हो रही है। क्यों? क्योंकि डायरेक्शन चेंज हो रहा।
और ये जो वेलोसिटी की डायरेक्शन होती है ये हमेशा कैसी होती है CIRCULAR MOTION को? टेंजेंशियल। कैसी होती है बेटा? टेंजेंशियल। तो इस कॉल्ड एज यूनिफॉर्म। अगर ऐसा मोशन कहीं दिखे तो उसको हम बोलेंगे uniform circular motion. During the circular motion if the speed of particle remain constant it's called as uniform circular motion. In uniform circular motion only the direction of velocity changes. बताया मैंने, डायरेक्शन, वेलोसिटी की डायरेक्शन क्या हो रही है? चेंज हो रही है। सिर्फ वेलोसिटी की डायरेक्शन चेंज हो रही है at every instant in a such way that velocity is always tangential. बेटा ये जो वेलोसिटी होती है हमेशा कैसी होती है? टेंजेंशियल। वेलोसिटी हमेशा CIRCULAR MOTION को कैसी होती है? टेंजेंशियल होती है। अब ये टेंजेंशियल जो वेलोसिटी है, वेलोसिटी बार बार चेंज हो रही है, ठीक है, डायरेक्शन बार बार चेंज हो रही है, इसकी वजह से एक एक्सेलरेशन पैदा होता है। इस एक्सेलरेशन का नाम है सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। कौन सा एक्सेलरेशन? एसी क्या है? सेंट्रीपिटल, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। इसका और एक नाम है ए आर, रेडियल एक्सेलरेशन। क्यों बेटा? क्योंकि ये एक्सेलरेशन रेडियस के थ्रू जाता है, रेडियस के थ्रू जाता है, इसलिए इसको और एक नाम दिया रेडियल एक्सेलरेशन। ये जो रेडियल एक्सेलरेशन है ना, इसके तीन फॉर्मूले बेटा, ठीक है, यहाँ पे रेडियल एक्सेलरेशन के या सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन के तीन फॉर्मूले हैं। पहला फॉर्मूला है बेटा यहाँ पे एम वी स्क्वायर नहीं, वी स्क्वायर अपॉन आर, दूसरा है आर ओमेगा स्क्वायर और तीसरा है वी ओमेगा। अब जो भी फोर्स हुआ या जो भी एक्सेलरेशन हुआ सेंटर की तरफ होता है ना, तो उसकी डायरेक्शन में निगेटिव साइन लगाते हैं। क्या लगाते हैं? निगेटिव। तो गाइज यहाँ पे जो गाइज यहाँ पे एक्सेलरेशन आएगा, इसको अगर वेक्टर फॉर्म में लिखूं, वेक्टर फॉर्म, तो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन का आएगा minus V square upon R into R cap. ठीक है, यहाँ पे ये इसको वेक्टर फॉर्म में लिखेंगे। क्लियर रहेगा अच्छे तरीके से। तो ये दो मार्क का क्वेश्चन बन सकता है, यहाँ पे आप इसको डील आउट करना है। हम्म, जो दो बराबर सुधा पानी। ओके गाइस, अभी हम इन दो टॉपिक के बारे में बात करेंगे, एक है CENTRIPETAL FORCE और एक है CENTRIFUGAL FORCE। दो फोर्स के बारे में बात करने वाले हैं यहाँ पे। पेपर में गाइस पे ज्यादातर इसका डिफरेंस पूछा जाता है यहाँ पे, ठीक है, इस तरीके से। तो CENTRIPETAL FORCE और CENTRIFUGAL FORCE के जो डिफरेंस है, या फिर अगर पेपर में आया write a short note on CENTRIPETAL FORCE और write a short note on CENTRIFUGAL FORCE, ठीक है, यहाँ पे तो इन्हीं का कॉलम एज इट इज लिख देना, आपको पूरे मार्क्स मिल जाएंगे। सबसे पहले मैं आता हूं CENTRIPETAL FORCE के बारे में। भाई CENTRIPETAL FORCE क्या होता है? ये ऐसा फोर्स है जिसकी डायरेक्शन हमेशा टुवर्ड द सेंटर होती है। ऐसा फोर्स है जिसकी डायरेक्शन हमेशा टुवर्ड द सेंटर होती है यहाँ पे। तो CENTRIPETAL FORCE is directed along the radius. ये क्या करता है? रेडियस के थ्रू जाता है। ये ऐसा फोर्स है along the radius toward the centre, हमेशा सेंटर की तरफ जाते रहता है। तो force which is directed toward the centre along the radius is called as CENTRIPETAL FORCE। और इसका उल्टा सेंट्रीफ्यूगल, भाई ये बंदा गाइस पे किधर जाता? Directed away along the radius away from centre. ये दूर फेंकता है, ये पकड़ के रखता है सेंटर की तरफ, ये दूर फेंकता है अवे फ्रॉम सेंटर।
ये एक रियल फोर्स है और ये है स्यूडो फोर्स। भाई ये रियल फोर्स है, इसका कॉज पता है, CENTRIPETAL FORCE किसने बनाकर दिया ये पता होता है। यहाँ पे धरती माता अगर सूरज के अराउंड में गोल घूम रही है तो यहाँ पे ग्रेविटेशनल फोर्स ने बना के दिया। इलेक्ट्रॉन अगर न्यूक्लियस के अराउंड में गोल घूमता है तो यहाँ पे इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ने बनाकर दिया। अगर गाइस यहाँ पे मैं बात करूं किसकी, अ, गिरगोट होता है, गिरगोट पता है ना, यहाँ पे पत्थर को गाइस यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे दैट रस्सी बांधते हैं, उसको गोल घुमाते हैं तो उसको गिरगोट कहते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो जो गिरगोट है गाइस यहाँ पे, वो गिरगोट को गोल घुमाते तो गोल घूम रहा है यहाँ पे, बिकॉज वहां पे टेंशन, जो धग्गे में टेंशन है उसने CENTRIPETAL FORCE बना के दिया। या फिर जब आप टर्निंग करते हो, टर्निंग करते हुए, टर्निंग करते हुए जो फ्रिक्शन होता है रोड और टायर के बीच में, वो आपको CENTRIPETAL FORCE बना कर देता है। बट साला यहाँ पे तो पता ही नहीं होता कॉज, यहाँ पे कॉज ही नहीं पता होता। जहाँ कॉज पता होता है वो रियल फोर्स, और जहाँ कॉज पता नहीं होता वो स्यूडो फोर्स कहलाता है। तो CENTRIFUGAL FORCE में कॉज ही नहीं पता, CENTRIFUGAL FORCE में स्यूडो फोर्स। जैसे आपने कहा जैसे बस में, बस में बैठ रहे हो, यहाँ पे बस वाले ने टर्न किया, आप बाहर फेंके जाते हो, आप ऐसा बोलते हो यार किसने धक्का दिया करके, नहीं, वहां पे कॉज पता नहीं होता। तो जहाँ कॉज पता नहीं होता वहां पे उसको कहते हैं स्यूडो फोर्स। ये guys inertia frame of reference में, ओके, अगर CENTRIFUGAL FORCE आपको पढ़ना है यहाँ पे तो आप बाहर से पढ़ सकते हो। ये गाड़ी जा रही है यहाँ पे, भाई गाड़ी जा रही है यहाँ पे, तो भाई गाड़ी टर्न कर रही है बिकॉज CENTRIPETAL FORCE, ये बाहर से भी पढ़ सकते हो, इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस। अगर आप फ्रेम का हिस्सा बन गए तो आप गाइस यहाँ पे क्या कहलाओगे, non inertial frame of reference, ठीक है। अगर आप गाइस गाड़ी पे बैठ गए, ठीक है, ये बंदा गाइस यहाँ पे गाड़ी जा रही है, यहाँ पे टर्न करने वाली है, ये बाहर से मैं इसको पढ़ रहा हूँ, तो मैं किसमें हूँ, इनर्शियल फ्रेम में हूँ, मैं बाहर से पढ़ रहा हूँ, ठीक है, तो मैं इनर्शियल फ्रेम में हूँ। मैं अगर उस फ्रेम का हिस्सा बन जाऊँ, यहाँ पे मैं उस कार में, उस गाड़ी में बैठ जाऊँ, ठीक है, यहाँ पे, तो मैं गाइस यहाँ पे CENTRIPETAL FORCE नहीं, मैं CENTRIFUGAL FORCE को एक्सपीरियंस करूंगा, नॉन इनर्शियल फ्रेम। जो बाहर बंदा जब बस टर्न करती है यहाँ पे, तो टर्न करते हुए, तो बस टर्न करते हुए हम बाहर फेंके जाते हैं, ठीक है, यहाँ पे इसको फील करना है तो आपको उस फ्रेम का हिस्सा बनना पड़ेगा। क्लियर है इस तरीके से? वेक्टर फॉर्म में, वेक्टर फॉर्म में, वेक्टर फॉर्म में क्या लिखते हैं भाई, सेंटर की तरफ जाता उसके सामने निगेटिव आता, तो CENTRIPETAL FORCE का formula minus M V square upon R, और ये बता रहा हूं यूनिट वेक्टर जाने का डायरेक्शन माइनस, सेंट्रीपिटल में ये प्लस लिखेंगे हम यहाँ पे, एम, ये सेंट्रीफ्यूगल में प्लस लिखेंगे M V square upon R into R cap. Magnitude की बात करूंगा भाई, मुझे तो यहाँ पे CENTRIPETAL FORCE का फॉर्मूला क्या होता है, तीन फॉर्मूले रट्टा मार के रखना, M V square upon R, M R omega square, M V omega. क्या बेटा CENTRIPETAL FORCE के फॉर्मूले तीन हैं, M V square upon R, M R omega square, M V omega. Example कुछ भी बात बोल सकते हो यहाँ पे भाई, स्टोन एक पत्थर बंधा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। इलेक्ट्रॉन का एग्जाम्पल देख सकते हो यहाँ पे कि न्यूक्लियस के अराउंड में गोल घूमते रहता है, इलेक्ट्रॉन घूमते रहता। भाई गोल घूमने के लिए कौन सा फोर्स, CENTRIPETAL FORCE। इनके बीच में, इनके बीच में क्या है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है, जिसने क्या किया, CENTRIPETAL FORCE बनाकर दिया। याद रखना CENTRIPETAL FORCE एक ड्यूटी है, CENTRIPETAL FORCE क्या है, एक ड्यूटी है जो अलग-अलग फोर्स परफॉर्म करते हैं। यहां पर ये पत्थर गोल घूम रहा, गोल घूमने के लिए कौन सा फोर्स, CENTRIPETAL FORCE बनाकर किसने दिया, इस धग्गे में आया टेंशन बेटा, इस धग्गे में आया टेंशन, और इस टेंशन ने CENTRIPETAL FORCE बनाकर दिया।
यहाँ पे इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, न्यूक्लियस के राउंड में इलेक्ट्रॉन गोल घूम रहा, तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ने CENTRIPETAL FORCE बनाकर दिया। हमारी प्यारी सी धरती माता सन के राउंड में गोल घूमती है बेटा, गोल घूमने के लिए कौन सा फोर्स? CENTRIPETAL FORCE बनाकर किसने दिया? तो इन दोनों के बीच में कौन सा फोर्स है? ग्रेविटेशनल फोर्स है। इस ग्रेविटेशनल फोर्स ने क्या किया बेटा? CENTRIPETAL FORCE बनाकर दिया। तो इसे बहुत से एग्जाम्पल है, यहाँ पर एग्जाम्पल डाल सकते हो, यहाँ पे वो कोई बकेट है उसको गोल घुमा रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, तो बकेट का पानी बाहर के साइड में फेंका जाएगा। ये जो बकेट है गाइस यहाँ पे, ये बकेट का पानी नीचे नहीं गिरेगा, ये बकेट का पानी बाहर फेंका जाएगा because of CENTRIFUGAL FORCE। और आप बच जाओगे किससे? नहाने से। अगर आप ऐसे बॉट एक बकेट लेते हो उसको गोल गोल घुमाते हुए यहाँ पे, तो पानी नीचे नहीं गिरेगा, ठीक है। अगर अच्छा खासा स्पीड में घुमाते हो तो पानी नीचे नहीं गिरेगा, यहाँ पे ये पानी बाहर फेंका जाएगा, इस साइड में फेंका जाएगा because of CENTRIFUGAL FORCE। तो ये दिमाग में रखना अच्छे तरीके से, पेपर में दो मार्क का डिफरेंस या फिर इसका सिर्फ दो मार्क का राइट शॉर्ट नोट आता है। क्लियर है? अम, गाइज यहाँ पे हम क्वेश्चन में डील आउट कर रहे हैं। गाइज यहाँ पर क्वेश्चन दिया है यहाँ पे, the coefficient of static friction between the coin and the gramophone. Okay, coefficient of static friction between coin and gramophone disc is 0.5। आप सभी जानते हो यहाँ पे स्टैटिक फ्रिक्शन, आपको एक ग्रामोफोन दिया बेटा, ग्रामोफोन पता है ना, यहाँ पे पुराने जमाने में गाइस पे वो बोपू होता था, बड़ी बड़ी डिस्क लगाते थे उसके ऊपर, ठीक है, यहाँ पे तो वो एक डिस्क दिए, एक ग्रामोफोन दिया है, और इस gramophone, okay, the coefficient of static friction इसके बीच में, और यहाँ पे कॉइन रखा है, ये कॉइन के बीच में जो म्यू है ये दिया है बेटा 0.5, ठीक है। तो स्टैटिक फ्रिक्शन का सिंबल गाइस पे म्यू से शो करेंगे और ये 0.5 दिया है। The radius of disc is 8 centimetre. भाई ये डिस्क है ना, इस डिस्क का रेडियस मतलब कैपिटल आर ये दिया है 8 सेंटीमीटर। फिजिक्स में सेंटीमीटर चलता नहीं है यहाँ पे, सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करने के लिए 10 का पावर माइनस टू मीटर, सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करने के लिए 10 का पावर माइनस टू से मल्टीप्लाई किया। तो याद रखना अच्छे तरीके से, कन्वर्जन दिमाग में रखना बेटा, पेपर में गलतियां होती है आपकी, ठीक है, वो because of conversion, आप कन्वर्जन दिमाग में रखते नहीं, कन्वर्जन करना आता नहीं, आपसे गलती होती है। Initially the centre of coin is 2 centimetre away from centre of disc. तो स्टार्ट में कैसे क्या है यहाँ पे, जो कॉइन है वो कॉइन कितने डिस्टेंस पे रखा बेटा, इनिशियली कॉइन रखा 2 सेंटीमीटर पे, यहाँ पे कॉइन रखा 2 सेंटीमीटर पे, यहाँ से स्मॉल आर पकड़ लीजिए, स्मॉल आर कितना है 2 सेंटीमीटर पे कॉइन है, तो 2 सेंटीमीटर पे कॉइन है भाई, इसको भी कन्वर्ट कर दूंगा स्मॉल आर, 2 सेंटीमीटर नहीं चलता, सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करने के लिए 10 का पावर माइनस टू, एक तो 100 से डिवाइड कर दो या 10 का पावर माइनस टू से मल्टीप्लाई कर दो, तुम्हारी इच्छा। From the centre of disc at what minimum frequency will it start slipping, बोला कितनी मिनिमम फ्रीक्वेंसी से स्लिप होना शुरू हो जाएगा। अब आप मुझे बताइए, सबसे पहले इस दुनिया में किसी भी चीज को गोल घूमना है, ये चीज गोल घूम रही है, गोल घूमने के लिए कौन सा फोर्स होता है बेटा यहाँ पे, तो गोल घूमने के लिए इस दुनिया में लगता है यहाँ पे CENTRIPETAL FORCE, सही बात है यहाँ पे। और CENTRIPETAL FORCE बनाकर किसने दिया, तो कॉइन और डिस्क के बीच में एक फोर्स है जिसका नाम है फ्रिक्शन फोर्स। कौन सा फोर्स? फ्रिक्शन फोर्स। और फ्रिक्शन फोर्स का फॉर्मूला होता है mu into N. Friction force का फॉर्मूला क्या होता है? Mu into N. इस फ्रिक्शन फोर्स ने CENTRIPETAL FORCE बना के दिया।
आप मुझे बताइए यहाँ पे ये जो ब्लॉक है बेटा, इस ब्लॉक का, सॉरी, इस कॉइन का वेट, इस कॉइन का वेट किधर जाएगा? एम जी नीचे। और जब भी कहीं से कांटेक्ट में आता है तो वहां पे कौन सा फोर्स आता है? नॉर्मल रिएक्शन भी आता है। तो डिस्क ने, ये जो डिस्क है इसने क्या दिया कॉइन को? नॉर्मल रिएक्शन। ये कॉइन है, इस कॉइन का वेट एम जी नीचे और इसने इसको क्या दिया? नॉर्मल रिएक्शन। अब आप मुझे बताइए यहाँ पे CENTRIPETAL FORCE का फॉर्मूला क्या होता है। तो मुझे गाइस यहाँ पे इस क्वेश्चन में क्या निकालना है, यहाँ पे by what factor answer change and the coin, okay frequency निकालना है, what is the minimum frequency, और फ्रीक्वेंसी कहाँ पे छुपी होती है? फ्रीक्वेंसी छुपी होती है ओमेगा के अंदर। आप जानते हो बेटा CENTRIPETAL FORCE के कितने फॉर्मूले हैं? तीन फॉर्मूले हैं। पहला है M V square upon R, दूसरा है एम आर ओमेगा स्क्वायर, तीसरा है एम वी ओमेगा। ऐसे तीन फॉर्मूले हैं। ना ही मैं ये वाला फॉर्मूला इस्तेमाल कर रहा हूँ, ना ही ये मैं ये वाला फॉर्मूला इस्तेमाल कर रहा हूँ, मैं ये वाला फॉर्मूला इस्तेमाल कर रहा हूँ, क्योंकि ओमेगा के अंदर क्या छुपी होती है? फ्रीक्वेंसी। बोलिए ओमेगा का फॉर्मूला टू पाई एन होता है कि नहीं होता? क्या ओमेगा का formula two pi by T नहीं होता? तो ये वाला फॉर्मूला मैं इस्तेमाल करूंगा ना। ओमेगा का फॉर्मूला क्या होता है? टू पाई एन। सिंपल सी बात है, यहाँ पे ओमेगा का फॉर्मूला क्या होता है? टू पाई एन। तो मुझे बताइए CENTRIPETAL FORCE का कौन सा फॉर्मूला मैं इस्तेमाल करूं? ये वाला। मैंने यहाँ पे लिख दिया एम आर ओमेगा स्क्वायर, मैंने म्यू जैसे का वैसा। बताओ मुझे बेटा नॉर्मल रिएक्शन को, यो ने यो को क्या किया? बैलेंस किया। नॉर्मल रिएक्शन की वैल्यू किसके बराबर है? फ्रॉम फिगर आप बोल सकते हो एन इक्वल टू एम जी। मैंने यहां पे रख दिया M G, N equal to M G. M से एम क्या हो गया? कट गया। स्मॉल आर, मुझे तो यहाँ पे कॉइन कितने डिस्टेंस पे रखी है? दो सेंटीमीटर। तो स्मॉल आर की वैल्यू आई दस का पावर टू इंटू टेन का पावर माइनस टू। बेटा ओमेगा, ओमेगा, ओमेगा क्या होता है? ओमेगा का फॉर्मूला टू पाई एन, तो यहाँ पे लिख दिया टू पाई एन और ओमेगा का स्क्वायर है तो एन स्क्वायर। बेटा यहाँ पे है म्यू और ये जी जैसे का वैसा। अब मुझे बताइए टू इंटू टेन का पावर माइनस टू जैसे का वैसा, दो का स्क्वायर हुआ बेटा चार, यहाँ पे आएगा पाई का स्क्वायर और ये एन का स्क्वायर, ये म्यू इंटू जी आएगा। मुझे लगता है म्यू की वैल्यू उन्होंने दी है, कितनी दी है बेटा म्यू की वैल्यू? जीरो पॉइंट फाइव जी। और क्वेश्चन में कहा गया है जो जी है ना बेटा वो पाई स्क्वायर के बराबर है, तो मुझे बताओ ये जी और ये पाई स्क्वायर कट जाएगा। अब आप बताइए फोर टू ज़ा कितना हुआ बेटा यहाँ पे? ये हुआ फोर टू ज़ा एट, टेन का पावर माइनस टू जैसे का वैसा, ये एन का स्क्वायर बेटा zero point five, zero point five में अभी जैसे का वैसा रख देता हूँ, कोई इशू नहीं है। हमें एन का स्क्वायर एन निकालना था। ये जो वैल्यू यहाँ पे बेटा मल्टीप्लिकेशन में है ये यहाँ से जाएंगी और डिवीजन में जाएंगी, कितना हो जाएंगी? एट इंटू टेन का पावर माइनस टू, सही है। अब एट इंटू टेन का पावर माइनस टू हुआ, मैं इसको मिटा रहा हूँ। और अभी देखिए हम कैलकुलेशन में क्या करेंगे बेटा, यहाँ पे जीरो पॉइंट फाइव कितना होता है यहाँ पे आपको पता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एन का स्क्वायर कर दिया, ये 0.5 है, पहली बात तो इसको ऊपर लेके जाते हैं बेटा, 10 का पावर कितना है, माइनस टू है, 0.5 इंटू दस का पावर दो अपॉन नीचे रहा एट, 0.5 बेटा 10 का पावर दो मतलब हुआ 100, 100 बाय एट, हंड्रेड को 0.5 से मल्टीप्लाई करो तो बन जाएगा 50, 50 बाय एट, 50 को 8 से डिवाइड करो यहाँ पे, आठ पंचालीस, आठ से कम अड़तालीस, फोर्टी एट हो जाएगा यहाँ पे, ये 2 बचा, पॉइंट देखिए 0, आठ दूनी सोलह, आठ पंचे चालीस, मतलब 6.25, ये एन का स्क्वायर है बेटा, ये स्क्वायर है, इधर जाकर हो जाएगा अंडर रूट। और आप जानते हो यहाँ पे 625 किसका अंडर रूट है बेटा, 25, 625 किसका स्क्वायर है, 25 का, तो 625 का अंडर रूट कितना हुआ, 25। पॉइंट कितना संख्या पहले बेटा, दो संख्या पहले, और स्क्वायर रूट के अंदर का पॉइंट दो संख्या पहले है, तो स्क्वायर रूट हो जाने के बाद में कितना पॉइंट बचेगा, एक। ठीक है, यहाँ पे 2 का स्क्वायर रूट एक, 4 का स्क्वायर रूट दो, ऐसा याद रखना अच्छे तरीके से। ठीक है, तो ये दिमाग में रखना बेटा, यहाँ पे दो पॉइंट संख्या पहले पॉइंट है यहाँ पे, तो स्क्वायर रूट हो जाने के बाद में एक संख्या के बाद में पॉइंट आएगा। एन क्यू एल वाई यहाँ पे 2.5 हर्ट्ज, फ्रीक्वेंसी कितनी है, 2.5 हर्ट्ज। तो वही पूछा था यहाँ पे, okay what factor will the answer change, ठीक है, यहाँ पे नहीं, पहला पूछा what is the minimum frequency, तो ये मिनिमम फ्रीक्वेंसी है 2.5 हर्ट्ज, ठीक है, 2.5 हर्ट्ज ये निकाल लिए। अभी इसके आगे के कैसे पे क्वेश्चन को डील आउट करते हैं। क्या लिखा है, 2.5, 2.5, 2.5, ओके, देन उसके बाद में coin is almost at rim, किस फैक्टर से गाइस यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा हमारा, चेंज हो जाएगा अगर कॉइन को कहाँ पे रखा, रिम पे रखा। ठीक है, तो स्टार्टिंग में गाइस यहाँ पे हमें पता है यहाँ पे ओके म्यू आर का स्क्वायर। तो मुझे बताइए यहाँ पे पहले, पहले ऐसा था बेटा, पहले ऐसे था, पहले कहा था कॉइन, कॉइन आर डिस्टेंस पे था, यहाँ पे कॉइन था। क्या होगा अगर मैं कॉइन को रिम पे रखूं, यहाँ पे रखूं, कॉइन अगर रहा मतलब कैपिटल आर पे रहा, मुझे बताइए जब ये स्टार्टिंग यहाँ पर था, यहाँ पे था, तो गोल घूमने के लिए कौन सा फोर्स, CENTRIPETAL FORCES बनाकर किसने दिया था, friction force, mu into N. ठीक है, यहाँ पे जब यहाँ पे था तो फॉर्मूला क्या था बेटा, M R omega square equal to mu into N, ये हमारा इक्वेशन नंबर 1 हुआ बेटा। जब गाइस यहाँ पे ये यहाँ पे गया तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा यहाँ पे, M capital R omega square mu into N, सही बात है। अब आप मुझे बताइए यहाँ पे हमें पूछा है गाइस यहाँ पे ये आर का गाइस पे बाय व्हाट फैक्टर, हमें क्या बोला यहाँ पे, okay by what factor will the answer change if the coin is at almost at rim, rim पे रहेगा तो किस फैक्टर से गाइस यहाँ पे आंसर चेंज होएगा, हमें बोला फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी के बारे में पूछा है। अब आप मुझे बताओ यो इक्वल टू यो है बेटा, फ्रॉम 1 ये तो चेंज नहीं होने वाला, यो इक्वल टू यो यही चेंज होगा, तो मैं क्या बोला यहाँ पे फ्रॉम 1 एंड 2 फ्रॉम 1 एंड 2, ठीक है, M R omega square, M capital R omega square, M से एम कैंसिल, ठीक है, कॉइन तो वही है, मास सेम रहेगा। आर की वैल्यू कितनी बेटा, तो आर की वैल्यू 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 आर की वैल्यू है कितना है, 2 सेंटीमीटर, तो ये 2 सेंटीमीटर और ओमेगा स्क्वायर, ओमेगा फॉर्मूला क्या होता है बेटा, 2 पाई एन वन। जब यहाँ पे था तो मैं एन वन मानता हूँ, जब यहाँ पे था तब एन वन फ्रीक्वेंसी से घूम रहा था, और जब यहाँ पे गया तो फ्रीक्वेंसी कितनी हुई, एन टू माना। ये कैपिटल आर जैसे का वैसा बेटा, ओमेगा कैपिटल आर की वैल्यू, वैल्यू दी है ना उन्होंने, कैपिटल आर की वैल्यू कितनी दी है, 8 सेंटीमीटर, 8 सेंटीमीटर, और ये फॉर्मूला होगा 2 पाई एन टू का स्क्वायर। बोलिए कैसे यहाँ पे, ओके, सेंटीमीटर सेंटीमीटर कैंसिल, दो एकम दो, दो चौक आठ, यहाँ पे 1 बचा, यहाँ पर 2 का स्क्वायर 4, पाई का स्क्वायर एन वन का स्क्वायर, यहाँ पे 2 का, ये 4 जैसे का वैसा, 2 का स्क्वायर 4, पाई का स्क्वायर एन टू का स्क्वायर, पाई स्क्वायर से पाई स्क्वायर कैंसिल, 4 से 4 कैंसिल, क्या बचा, एन वन का स्क्वायर बचा, यहाँ पे 4 बचा, उसके नीचे कौन है बेटा, यहाँ पे एन टू का स्क्वायर आया और यहाँ पे आया 1। ये स्क्वायर है, इधर जाकर अंडर रूट हो गया, तो एन वन बाय एन टू कितना है बेटा, दो बटा वन करना आएगा, ठीक है, सिंपल सा आंसर है यहाँ पे इसका। तो एन वन बाय एन टू बोला अपने को फ्रीक्वेंसी कितने से चेंज होंगी, तो टू इज टू वन से चेंज होंगी, ठीक है, करना आएगा सभी को। चलो आगे बढ़ते हैं।